आपने पीओ आइटम्स टैब को पूरा कर लिया है और प्रविष्टियों को आइटम्स टैब में प्रारंभ करने के लिए तैयार हैं। इस टैब में आप निम्न से संबंधित जानकारी दर्ज कर सकते हैं या देख सकते हैं। Line number, item number, supplier item, description, purchase invoice unit of measurement, quantity and lot. Item number PO items tab में से चुने हुए आइटम को दिखाता है। व्यू आइटम डिटेल्स मास्टर के अनुसार ही आइटम के विवरण को दिखाता है। आप यह भी देख सकते हैं कि चुने हुए आइटम के लिए डिस्क्रिप्शन भर जाता है। Purchase invoice, purchase invoice unit of measurement, purchase order के अनुसार यूनिट ऑफ़ मेज़रमेंट दिखाता है। Purchase order quantity purchase order के अनुसार ही दिखता है। आइटम के हिसाब से क्वांटिटी को दर्ज करें। यह आइटम टैब की सभी प्रविष्टियों को पूरा करता है। अब आप परचेज इनवॉइस डॉक्यूमेंट को पोस्ट कर सकते हैं। पोस्टिंग के बाद डॉक्यूमेंट अगले स्तर के यूज़र के पास ट्रांजैक्शन को पूरा करने के लिए भेजा जाता है। अब आपने रेफरेंसिंग परचेज ऑर्डर से एक परचेज इनवॉइस को बना लिया है।